पूर्णिया के नेशनल हाईवे पर हुआ थाना के बाहर सड़क हाथसा तीन वर्षे बच्चे के साथ बुरी तरह जख्मी हुए पिता इस्थाने लोगों का गुश्वा पुलिस परसासन पर भी फूट पड़ा हाथसे का कारण पुलिस की गस्ती गाड़ी को बताई जा रही है इस्थाने लोगों का आरोफ है की नेशनल हाईवे का 30 पर मरंगा थाना के ठीक सामने बाइक पर सवार होकर पिता अपने तीन वर्षे बेटे के साथ हरदा अपने घर की ओर जा रहे थे मरंगा थाना के ठीक सामने गेट पर सामने से आरही तेज रफ्तार पुलिस की गस्ती गाड़ी के सामने नियंतरन बिगड़ गया गाड़ी को संभालने के करम में बाइक सी थे खरी ट्रक से टकड़ा गई और टककर इतनी जबरदस थी कि पिता और बच्चे दोनों का सर फट गया इस्थाने लोगों का आरोप है कि गायलों की मदद के लिवे थाना से बोलते रहे मगर कोई सामने नहीं आया लहु लुहान दोनों ही पिता और बच्चे सड़क पर पड़े रहे इस्थाने लोगों ने गायलों को आर्टो में डाल कर सदरस्पताल भेजा जहां उसका इलाज चल रहा है बच्चे के हालत में सुधार है मगर पिता के स्थिति गंभीर बताई जा रहे है कितने लोग थे गड़ी में यह दो कहां गहार है आपका है पेट्रोलिंग गड़ी और इस रफ्तार में थी कि सरक पे चलने वाले कि लर्क का अपनी छोटे बच्चे के साथ में जा रहा था अपनी घड़ की और उसको किराते में निकल गया और इस तरह इगनोर करके गया कि जिस तरह के कोई घटना हुआ ही नहीं उसके माद्यम से और थाना के पर्सासंघ के जो भी यहाँ पर अभी लोग है उपस्थीत्ग जो भी यहां पर विकार्जरत हैं उनसे मिले हम अभी जाके और बोले भी जरा रोड पर जाके देखिए आपके ठना के सामने में एक्सिद सब्सक्राइब कर दोनों मतलब की बहुत जादे चोट है दोनों के माथा में चोट है कापी ब्लड बारा जो कि आपको सामने में भी ब्लड गिरावाद दिखता है कहां है अभी यहां के पब्लिक हम और और सब यहां से क्लों भाई हैं जो कि याता यात अपना गाड़ी रोक कर उसको मदद किये और टेम्पू के माध्यम से विसादर हस्पताल बेजा गया पर्शासन का कहीं कोई मदद नहीं यह मरंगा था ना मरंगा चौक क्या हुआ था? आप देख रहे हैं, SDN News, तुन्दे की पाथ आपके साथ.